हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे antivirus अपने computer में डलवाना चाहिए या फिर बिना antivirus डलवाए भी आप computer को यूज कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम जानेंगे पूरा डिटेल से antivirus के बारे में। देखो, antivirus लोग क्यों डलवाते हैं? जिनके computer में बार बार virus आ जाता है या फिर कोई फाइल करप्ट हो जाती है या फिर कोई प्रोग्राम अच्छे से नहीं चलता, तो वो लोग antivirus डलवाते हैं ताकि उनके computer में जो सॉफ्टवेयर है वो अच्छे से रन करें, उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर आप windows11 यूज करते हो तो आपको कोई भी antivirus डलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपका computer में जो भी virus होगा वो ऑटोमेटिक अंदर से डिलीट होता रहेगा। आपके computer में बाय डिफ़ॉल्ट विंडोज डिफेंडर नाम से एक antivirus पड़ा रहता है। आपको अपने विंडोज को हमेशा अप टू डेट रखना है और आपके laptop में कोई भी virus नहीं आ पाएगा और जो भी virus आएंगे वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएंगे। अगर आपको लगता है कि आपके computer में virus है तो windows11 में आपको एक टूल दिया है virus रिमूव करने के लिए, बस उस टूल को रन कर देना है। आपके computer के जितने भी virus होंगे वो पूरा निकल जाएगा। तो windows11 में virus निकालने का जो टूल है उसे कैसे रन करना है मैं आपको दिखाता हूँ computer के स्क्रीन में।
आ गए हम computer के स्क्रीन पे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे विंडोज़ सिक्योरिटी। विंडोज़ सिक्योरिटी आप सर्च करना, उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा विंडोज़ सिक्योरिटी। उसके बाद इसको ओपन कर लेना है और यहाँ पे अपने computer को स्कैन करने के लिए यहाँ पे आपको virus थ्रेट प्रोटेक्शन पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको क्विक स्कैन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप अपने computer को क्विक स्कैन कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको बस क्लिक करना है और यहाँ पे बस थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पे आपका computer पूरा स्कैन हो रहा है। और ये जैसे ही स्कैन कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे आप देखोगे साइड में मैसेज आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Microsoft Defender antivirus scan your device. तो यहाँ पे स्कैन कर चुका है और यहाँ पे no new threats were found. तो यहाँ पे कोई भी virus यहाँ पे नहीं मिला है। तो माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर जो antivirus होता है आपके windows11 में कंपनी की तरफ से इनबिल्ट रहता है। तो आपको इसके लिए कोई चार्ज नहीं देना। आप हमेशा अपने computer को अपडेट रखो, ये प्रॉपर काम करता है। तो अपने laptop को अपडेट कैसे करना है वो भी आप समझ जाओ। तो यहाँ पे सर्च पे जाना है, यहाँ पे आपको विंडोज़ अपडेट लिखना है। तो विंडोज़, विंडोज़ अपडेट आपको यहाँ पे सर्च करना है। तो विंडोज़ अपडेट यहाँ से आपको मिल जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ चेक अपडेट, तो यहाँ पे चेक फॉर अपडेट पे चेक फॉर अपडेट पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे अपने computer को हमेशा आपको अपडेट रखना है। तो you are up to dated, तो यहाँ पे हमारा laptop अप टू डेटेड है। अगर आपका laptop अपडेट नहीं है तो यहाँ पे चेक फॉर अपडेट पे क्लिक करके आप इसको चेक कर लो कि आपका computer अपडेट है या नहीं। जब आपका computer अपडेट रहेगा तो आपका computer बहुत अच्छे से वर्क करेगा और सारे सॉफ्टवेयर अपडेट रहेंगे।
तो इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा computer अपडेट हो चुका है और यहाँ पे कोई भी अभी अपडेट नहीं, मैंने कल ही अपडेट किया था। तो यहाँ पे आपको अपने computer को अपडेट करते रहना है। और एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको फिर भी लगता है आपके computer में कोई virus है तो windows 11 में आपको स्पेशल टूल दिया गया है virus निकालने के लिए। उसके लिए आपको विंडो प्लस are दबाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है एम आर टी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एम आर टी हमने टाइप किया और यहाँ पे बस आपको ओके कर देना है। जैसे आप ओके करोगे तो आपको एक बार और यहाँ पे नेक्स्ट करना है। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो क्विक स्कैन दिया है, फुल स्कैन दिया है और यहाँ पे कस्टमाइज स्कैन दिया है। अगर आप कोई पेन ड्राइव या फिर एक्सटर्नल हार्ड डिस्क या फिर एस एस डी एक्सटर्नल आप लगाते हो तो उसको अगर स्कैन करना चाह रहे हो तो यहाँ पे कस्टमाइज स्कैन पे जाके आप उस पेन ड्राइव या फिर एस एस डी को भी स्कैन कर सकते हो। और क्विक स्कैन हम यहाँ पे करेंगे तो क्विक स्कैन यहाँ क्विक स्कैन यहाँ पे सिलेक्ट है और यहाँ पे हम नेक्स्ट कर देंगे। तो जैसे आप नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पे ये क्विक स्कैन आपके computer को स्कैन करना स्टार्ट कर देगा और ये थोड़ा सा टाइम लेता है। तो यहाँ पे आपको दो चार मिनट वेट कर लेना है और ये कंप्लीट पूरा क्विक स्कैन करके अभी आपको रिजल्ट दे देगा। अगर कोई virus होगा तो वो भी यहाँ पे दिखा देगा। तो इस तरीके से आप अपने computer में virus निकाल सकते हो और आपको कोई भी थर्ड पार्टी antivirus डलवाने की कोई भी ज़रूरत नहीं। और मेरा laptop जो है एक साल से बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है, एक भी virus मेरे computer में नहीं आ पाए हैं। बस आपको अपने windows 11 को अपडेट करके रखना है। और ये जो एम आर टी वाला टूल है, जो ये यहाँ पे अभी ये स्कैन हो रहा है Microsoft malicious software removal tool, ये आपको windows 11 में मिलता है। तो ये बहुत अच्छा फीचर्स है, इससे आप कभी भी किसी भी डिवाइस को स्कैन कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो no malicious software was detected, तो यहाँ पे कोई भी virus नहीं डिटेक्ट हुआ और यहाँ पे फिनिश का ऑप्शन आ गया। तो बस आपको इसको फिनिश कर देना है। तो इस तरीके से आप अपने computer में कोई भी virus हो तो निकाल सकते हो या फिर कोई अदर डिवाइस में भी हो तो उसको यहाँ पे कस्टम स्कैन में जाके निकाल सकते हो।
इस तरीके से आप अपने computer से virus निकाल सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर आपको कभी भी computer से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.